Hello everyone, myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC. आज हम CLC के यूट्यूब चैनल पे GURUNEETi का नेक्स्ट टॉपिक अपन डिस्कस कर रहे हैं। इस टॉपिक में अपने पास सॉल्यूशन और सॉलिड स्टेट इंक्लूड है। इन से आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं which one is not equal to the zero for an ideal solution. Dear students, Raoult law famous है आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन के लिए। आइडियल सॉल्यूशन में राउल्ट्स लॉ जो होता है आइडियल सॉल्यूशन के लिए P ऑब्जर्व और P थ्योरेटिकल, P अपने पास P ऑब्जर्व, P ऑब्जर्व जो होता है वो किसके इक्वल होता है, P राउल्ट्स के इक्वल होता है। P राउल्ट्स के इक्वल होता है। जितना राउल्ट्स ने बताया था उतना ही ऑब्जर्व वेपर प्रेशर मिलता है। तो डेल्टा P की वैल्यू अपने पास कितनी हो जाएगी, delta P equal to zero हो जाएगा। ये अपने को क्वेश्चंस में पूछ रहा है not equal to zero for an ideal solution. Delta H mixing second option पे हम बात करें, delta H mixing ideal solution में हम जो दो लिक्विड मिक्स करते हैं उनमें ना तो फोर्स ऑफ इंटरेक्शन, कोई फोर्स ऑफ इंटरेक्शन नहीं होता है। इट मींस द अट्रैक्शन और रिपल्सन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। तो ना तो हीट रिलीज होती है और ना ही हीट क्या होती है, एब्जॉर्ब होती है। तो डेल्टा एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी आइडियल सॉल्यूशन के लिए। आइडियल सॉल्यूशन के लिए डेल्टा एस मिक्सिंग की बात करते हैं हम लोग, डेल्टा एस मिक्सिंग की बात करते हैं तो जब भी दो लिक्विड को हम लोग बाहर से मिक्स करते हैं तो एंट्रोपी क्या होती है, इंक्रीज होती है। एंट्रोपी इंक्रीज होती है तो डेल्टा एस मिक्सिंग जो नॉट इक्वल टू जीरो होगा, ये अपने पास नॉट इक्वल टू जीरो होगा। नेक्स्ट हुआ delta V mixing zero. Delta V mixing पे अपन बातचीत करते हैं तो delta V mixing ideal solution में जो दोनों कंपोनेंट ऐड करते हैं उनमें ना अट्रैक्शन काम कर रहा है ना रिपल्सन काम कर रहा है, तो जो वॉल्यूम होता है वो दोनों कंपोनेंट के सम के इक्वल होता है। जब दोनों कंपोनेंट के सम के इक्वल हो जाएगा तो डेल्टा वी मिक्सिंग भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और डेल्टा वी मिक्सिंग भी जीरो हो जाएगा तो कौन सा नहीं जीरो होगा, delta S mixing not equal to zero. यहां से हम लोग चाहें तो हम कहते हैं दो गैस को मिक्स करें नॉन रिएक्टिव, दो नॉन रिएक्टिव लिक्विड को मिक्स करें तो डेल्टा एस क्या होता है, ग्रेटर देन जीरो होता है। Delta S is mixing equal to greater than zero होता है। तो ये वैल्यू किसके इक्वल नहीं होगी, जीरो के इक्वल नहीं होगी। और इसका आंसर हो जाएगा अपने पास कितना हो जाएगा, थर्ड इसका अपने पास आंसर हो जाएगा। तो राउल्ट्स के रिलेटेड हमने बातचीत की।
नेक्स्ट जो अपने पास एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है उसे देखते हैं। Which of the following statement about the composition of the vapor over the ideal solution one ratio one molar mixture of benzene and toluene is correct. Assume that the temperature is constant. Dear students, Raoult's law में टेम्परेचर कांस्टेंट रखा जाता है क्योंकि टेम्परेचर चेंज करेंगे तो पी नोट की वैल्यू क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। प्रेशर डाटा से 25, बेंजीन का जो वेपर प्रेशर है 12.8 किलो पास्कल है और टोलुइन का वेपर प्रेशर है वो 3.85 किलो पास्कल है। इसमें अपने को ये कह रहा है कि बेंजीन और टोलुइन इन दोनों को हमने मिक्स कर दिया। नेक्स्ट पेज ले लेते हैं। बेंजीन और टोलुइन इन दोनों को हमने मिक्स कर दिया, एक हमने बेंजीन मिक्स कर दिया, एक हमने टोलुइन, और ये अपने पास सॉल्यूशन बन गया बेंजीन और टोलुइन की। जब इसकी वेपर बनेगी अपने पास तो यहाँ पे जो इस लिक्विड में अपने पास जो वेपर बनेगी, इस वेपर में बेंजीन और टोलुइन के कंपोजिशन को अपने को एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन अगर हम देखें तो क्वेश्चन में किसको एक्सप्लेन करना है, composition of the vapour over an ideal solution one ratio one molar ratio. तो डियर स्टूडेंट्स, पहले तो हम ये बता सकते हैं कि अपने पास Y A is equal to हो जाएगा P A naught X A upon P total. A मान लेता हूं बेंजीन को, Y benzene हो जाएगा। अगर Y B अगर टोलुइन को मान लेता हूं, B बराबर टोलुइन और A बराबर बेंजीन को एग्जम्पशन कर लेते हैं, तो टोलुइन के लिए अपने पास Y B equal to हो जाएगा अपने पास P B naught X B upon P total. Dear students, यहां से हम लोग इसके सोल्व कर सकते हैं, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि अगर मोलर रेशियो सेम है तो जिसका वेपर प्रेशर ज्यादा आएगा उसकी वेपर भी क्या बनेगी, कम बने, ज्यादा बनेगी। जिसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा मीन्स जो ज्यादा वोलेटाइल होगा उसकी वेपर भी, वेपर में क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। अब क्वेश्चंस में हम देखते हैं अपने पास बेंजीन का वेपर प्रेशर कितना हो गया 12.8 पास्कल और टोलुइन का कितना हो गया 3.85 पास्कल। तो हम लोग इसके अकॉर्डिंग आंसर दे सकते हैं कि किसकी वेपर ज्यादा रहेगी। The vapour pressure will be contain in higher percentage of the toluene. Toluene का नहीं होगा, किसका होगा, बेंजीन का होगा। The vapour Will contain equal amount of the benzene and toluene. No, equal amount नहीं होगा। Not enough information for given make a prediction. ये भी स्टेटमेंट क्या हो गया, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। The vapour will be the contain higher percentage of benzene, higher percentage of benzene बिना पेन के हम इसको क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। अब इस क्वेश्चन को न्यूमेरिकली सोल्व कर लेते हैं डियर स्टूडेंट्स। तो हमारे पास बेंजीन का जो परसेंटेज हो जाएगा, बेंजीन का जो मोल फ्रैक्शन हो जाएगा P A naught, P A naught benzene का कितना गिवन है डियर स्टूडेंट्स, बेंजीन का अपने पास गिवन है 12.8 पास्कल, तो ये हो गया 12.8, वन रेशो वन है तो ये हो गया 0.5, ये हो गया अपने पास पी टोटल अपने पास होता है P A naught X A plus P B naught X B, P B naught X B, P A naught अपने पास हो गया 12.8 इंटू 0.5 प्लस टोलुइन का कितना वेपर प्रेशर है जो अपन को गिवन है 3.85, ये 3.85 इंटू 0.5, वाई ए को हम लोग 0.5, वाई ए को अपन सोल्व करते हैं तो ये आता है अपने पास 0.76, तो वाई बी कितना हो जाएगा अपने पास 0.24। तो डियर स्टूडेंट्स वही तो आंसर आ गया। डियर स्टूडेंट्स वही जो अपन ने पहले डिस्कस किया है कि जो ज्यादा वोलेटाइल होगा उसकी वेपर जो कलेक्ट होगी वो क्या हो जाएगी, मोर कलेक्ट हो जाएगी, ज्यादा अमाउंट में कलेक्ट हो जाएगी। तो देखिएगा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा the vapour pressure will be contain a higher percentage of benzene because benzene is the more volatile. Okay, next question, consider the following liquid vapor equilibrium. Liquid vapor, which of the following re-, relation is correct? कौन सा रिलेशन करेक्ट है? अपने पास <clears throat> लिक्विड अगर लिक्विड किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, तो इसके लिए कौन सा रिलेशन करेक्ट है बेटा? यहाँ अपने पास एक क्लासियस क्लेप्रोन इक्वेशन होती है और ये लिक्विड वेपर के लिए क्लासियस क्लेप्रोन इक्वेशन हमें इसे एक्सप्लेन करती है और ये एक्सप्लेन करती है D L N P upon D T is equal to अपने पास आता है delta H vaporisation upon R T square. ये रिलेशन अपने पास क्लासियस क्लेप्रोन इक्वेशन हमसे प्रूव करती है। ये इक्विलिब्रियम के कॉन्सेप्ट में देखते हैं हम लोग, इसे आरएनएस इक्वेशन में भी देखते हैं। तो ये क्लासियस क्लेप्रोन इक्वेशन हमें प्रूव करती है। कौन सा आंसर हो जाएगा? थर्ड आंसर अपने पास करेक्ट हो जाएगा। ओके।
The mixture, the mixture which show positive deviation from the Raoult's law. Dear students, हम आइडियल सॉल्यूशन पढ़ते हैं, नॉन आइडियल सॉल्यूशन में पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन को एक्सप्लेन करते हैं। आइडियल सॉल्यूशन में जो दोनों कंपोनेंट हमें मिक्स कर रहे होते हैं उनमें फोर्स ऑफ इंटरेक्शन जीरो होता है, मींस ना अट्रैक्शन होता है और ना रिपल्सन होता है, दोनों कंपोनेंट जिन्हें मिक्स कर रहे हैं। अगर अपने पास नॉन आइडियल सॉल्यूशन है तो मे बी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो, मींस ए और बी दो लिक्विड को मिक्स किया है उनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, मींस अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा तो वेपर प्रेशर कितना हो जाएगा, अपने जितने अपने राउल्ट ने बताया उससे क्या हो जाएगा, ज्यादा मिल, कम मिलेगा। और अट्रैक्शन होगा कम मिलेगा तो क्या कहेंगे, नेगेटिव डेविएशंस। ठीक है, अगर इनमें अट्रैक्शन कम लगे या फिर रिपल्सन हो तो इसे क्या कहते हैं, पॉजिटिव। वेपर प्रेशर क्या मिलेगा, ज्यादा, तो हम इसे कहेंगे positive deviation non ideal solution. Acetone और क्लोरोफॉर्म, एसीटोन और क्लोरोफॉर्म का एग्जांपल दे रखा है अपनी एनसीईआरटी में, और एसीटोन और क्लोरोफॉर्म के एग्जांपल को देखते हैं तो ये अपने पास एसीटोन और ये क्लोरोफॉर्म, एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को मिक्स करते हैं तो अपने पास यहां पे force of attraction del negative और डेल पॉजिटिव, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मिलता है, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मिलेगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा। अभी अभी हमने डिस्कस किया कि दोनों लिक्विड के बीच में अट्रैक्टिव फोर्स काम करेगा तो वेपर प्रेशर ज्यादा रहेगा या कम, कम हो जाएगा अट्रैक्शन के कारण। तो हमने कहा ये negative deviation non ideal solution होगा। Okay dear students, chloroethane and bromoethane. Chloroethane होता है अपने पास C two H five C L और ब्रोमोइथेन होता है C two H five B R. दोनों नियरली आइडियल सॉल्यूशन का फॉर्मेशन करते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों का मोलर मास नियरली इक्वल है, नियरली इक्वल है, तो कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो नियरली आइडियल सॉल्यूशन का फॉर्मेशन करें। इथेनॉल प्लस एसीटोन, इथेनॉल और एसीटोन की बात करें तो इथेनॉल तो क्या हो जाएगा, इसमें पोलर पार्ट प्रेजेंट हो जाएगा, acetone non polar part present होगा। दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपल करते हैं, क्योंकि इथेनॉल C two H five O H, इसमें क्या हो गया ये अपने पास, और acetone C H three C double bond और सी एच थ्री, इसमें ये हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक पार्ट है जो इससे क्या हो जाएगा, रिपल हो जाएगा, मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम लगेगा पहले की बजाय, तो क्या हो जाएगा, negative positive deviation non ideal solution. Benzene और टोलुइन कैसा फॉर्मेशन करते हैं, नियरली नॉन पोलर होते हैं, आइडियल आइडियल सॉल्यूशन बनाते हैं, तो कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ वाला अपने पास, थर्ड वाला अपने पास करेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करें फिर राउल्ट्स लॉ से रिलेटेड क्वेश्चन है। राउल्ट्स लॉ से रिलेटेड हम बातचीत करते हैं। The correct option for the value of the vapour pressure of a solution at 45 degree centigrade with benzene to octane in the molar ratio three ratio two. At 45 degree centigrade vapour pressure of benzene is 280 mm of Hg and the octane is 420 mm Hg. Ideal case, ideal case, ideal solution मानते हुए इनको सॉल्यूशन करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम देखते हैं कि ए और बी दो सॉल्यूशन को जब भी मिक्स करते हैं तो वेपर प्रेशर जो सॉल्यूशन का होता है आइडियल सॉल्यूशन के लिए P is equal to P A naught X A plus P B naught X B. हमारे पास हम बेंजीन को, बेंजीन को ए कंसीडर कर लेते हैं, ऑक्टेन को क्या कंसीडर कर लेते हैं, बेंजीन को ए कंसीडर कर लेते हैं और ऑक्टेन को बी कंसीडर कर लेते हैं और ऑक्टेन को बी कंसीडर कर लेते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो अपने पास P is equal to P A naught, benzene का वेपर प्रेशर प्योर स्टेट में कितना है 280 mm ऑफ Hg, ये हो गया अपने पास 280 mm ऑफ Hg। X A, X A का मतलब मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन कितना हो जाएगा थ्री रेशियो टू है, तो इसका कितना हो जाएगा 3 divided by total mole 5। Second अपने पास ऑक्टेन हो गया, ऑक्टेन का कितना हो गया 420 इंटू टू डिवाइडेड बाई 5। इसे हम सोल्व करते हैं तो P is equal to आ जाता है अपने पास ये 280 और 420। इसका मतलब इसका अपने पास सोल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा 336 mm Hg। Okay dear students, calculation है, आसानी से सोल्व कर सकते हैं। वही same type of questions repeat हो रहा है। Okay, next, on the following 0.1 aqueous solution which one will exhibit the largest freezing point depression. Dear students, colligative property से रिलेटेड क्वेश्चन है। कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है वो मोलारिटी के साथ साथ इस बात पर भी डिपेंड कर रही होती है कि सोल्यूट पार्टिकल से या सोल्यूट से कितने पार्टिकल अपने को ऑब्टेन हो रहे हैं। यहां पे अपने पास KCl है, KCl जो अपने पास freezing point depression which exhibit the largest freezing point depression, और फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन लार्जेस्ट किसमें हो जाएगा dear students, delta TF is equal to KF into I into molality, और सबकी मोलालिटी क्या है, सेम है, तो जिसके लिए आई की वैल्यू, वोंट हॉफ फैक्टर की वैल्यू मैक्सिमम होगी उसके लिए फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। और आई की वैल्यू किस पे डिपेंड क्या है, नंबर ऑफ आयंस।
KCl है, इस KCl को अपन देखते हैं तो K plus plus Cl minus कितनी रहेगी अपने पास, I की वैल्यू 2 हो जाएगी। अपने पास C six H twelve O six, C six H twelve O six ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट हो गया। ग्लूकोज है तो ग्लूकोज अपने पास क्या होता है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट होता है। नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी। थर्ड अपने पास Al2SO4 का होल थ्राइस, तो डियर स्टूडेंट्स ये अपने पास टूटेगा two A L plus three plus three S O four minus two, three S O four minus two. कितने पार्टिकल ऑब्टेन हुए, थ्री और टू, फाइव पार्टिकल अपने पास ऑब्टेन हुए। अगर नेक्स्ट देखते हैं K two S O four, K two S O four की बात करते हैं तो अपने पास क्या हो जाएगा, two K plus plus S O four minus two. कितने पार्टिकल ऑब्टेन होंगे, थ्री पार्टिकल अपने को ऑब्टेन होंगे। तो मैक्सिमम पार्टिकल अपने पास किस में ऑब्टेन हुए, मैक्सिमम पार्टिकल ऑब्टेन हुए L two S O four का होल थ्राइस। तो अपने पास इसमें आंसर हो जाएगा थर्ड आंसर, क्योंकि कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज है, जितने पार्टिकल ऑब्टेन होते हैं उसके क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। Okay dear students, next discuss करते हैं फिर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से related questions. Which one is the following electrolyte has the same value of van't Hoff factor as the aluminium sulphate? Same type of question. Aluminium sulphate van't Hoff factor मत, नंबर ऑफ the ions क्या होने चाहिए, सेम ऑब्टेन होने चाहिए। और अगले ने लिख दिया 100% आयोनाइजेशन। Al2SO4 को अभी अभी हमने इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा, SO4 का होल थ्राइस। कितने पार्टिकल ऑब्टेन होंगे, two A L plus three plus three S O four minus two, अपने पास पार्टिकल ऑब्टेन होंगे 5। इनमें से जिनमें same number of particle obtain होंगे उसके लिए वॉन्ट हॉफ फैक्टर की वैल्यू क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स। बस केवल इनको आयोनाइज्ड करना है। K four F E C N six, K four F E C N six किस तरह से आयोनाइज्ड होगा, four K plus plus F E C N six minus four, C N six minus four. कितने पार्टिकल ऑब्टेन हुए, 5 पार्टिकल अपने पास ऑब्टेन हो गए, 5 पार्टिकल अपने पास ऑब्टेन हो गए। के टू एस ओ फोर लेता तो के टू एस ओ फोर होता तो अपने पास two K plus plus S O four minus two, number of particle कितने ऑब्टेन हुए, 3 पार्टिकल अपने पास ऑब्टेन हुए। तो K three F E C N six, K three F E C N six. K three F E C N six में कितने पार्टिकल ऑब्टेन होंगे? Three K plus plus F E C N six minus three. कितने पार्टिकल ऑब्टेन हुए? थ्री और वन, फोर पार्टिकल अपने पास ऑब्टेन हुए। Next aluminium nitrate, aluminium nitrate की बात करते हैं, ए एल एन ओ थ्री का होल थ्राइस किस तरह से आयोनाइज्ड होगा? A L plus three plus three N O four N O three minus. कितने पार्टिकल? फोर पार्टिकल ऑब्टेन हुए। डी स्टूडेंट्स, इससे फाइव पार्टिकल ऑब्टेन हो रहे हैं और सेम फाइव पार्टिकल किसमें ऑब्टेन हो रहे हैं? सेम फाइव पार्टिकल इसमें ऑब्टेन हो रहे हैं। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? अपना फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Okay, next 800 degree the vapour pressure of the solution of 6.5 gram of a solute in 100 gram of water is 320 mm. If Kb is 0.52, the boiling point of the solution will be. Dear students, अच्छा क्वेश्चन अपने पास मिला है जिससे हमें वेपर प्रेशर की इंफॉर्मेशन से बॉइलिंग पॉइंट कैलकुलेट करवाना चाहते हैं। हम क्लास में पढ़ते हैं all colligative properties are interrelated to each other. सारी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी एक दूसरे से इंटररिलेटेड होती है। अगर एक की वैल्यू पता हो तो दूसरी की वैल्यू इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। प्लस अगला अपने को यहां बात कर रहा है 800 डिग्री सेंटीग्रेड, तो यहां पे दो बातें अपने को चेक करनी है। कई बार स्टूडेंट सोचता है तो ये सोच सकता है 800 डिग्री सेंटीग्रेड वाटर का जो नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट होता है वो 100 डिग्री होता है, और नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट का मतलब होता है वेपर प्रेशर 1 एटीएम और six, seven, six, seven sixty M M of, sorry, seven sixty M M of H G. तो डियर स्टूडेंट्स, पहले तो अपने पास वाटर का जो अपने पास पी नोट गिवन है वो हो गया seven sixty M M of H G, M M of H G. ये वेपर प्रेशर किसका हो गया? प्योर वाटर का, प्योर वाटर का अपने पास ये वेपर प्रेशर हो गया। अब हम कह रहे हैं कि अपने पास वेपर प्रेशर की वैल्यू गिवन है। सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कितना हो गया? P solution is equal to अपने पास हो गया seven thirty two M M of H G, M M of H G. ये अपने पास सॉल्यूशन का। तो डियर स्टूडेंट्स, क्या आप सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर जानते हैं? सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर हम इस तरह से जानते हैं। देखना कि P naught minus P S upon P S is equal to I into N A upon N B, means P naught minus P S upon P S is equal to I into W A upon M A into W B upon M B. Dear students, एक बात को सोचना, हमें जो कैलकुलेट करना है वो बॉइलिंग पॉइंट कैलकुलेट करना है, और बॉइलिंग पॉइंट कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना, कैलकुलेट करना होगा, elevation in boiling point calculate करना होगा। और elevation in boiling point calculate करेंगे तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का फॉर्मूला होता है delta TB is equal to KB into I into molality. अपने पास केबी की वैल्यू गिवन है, आई और वॉन्ट हॉफ फैक्टर और मोलैलिटी का प्रोडक्ट कैलकुलेट करके यहां पुट कर दें तो अपने पास ये वैल्यू आ जाएगी डेल्टा टीबी की। और I am want Hooft factor और मोलैलिटी का प्रोडक्ट कैलकुलेट करने के लिए अगले ने इंफॉर्मेशन दे रखी है वेपर प्रेशर की, तो वेपर प्रेशर वाली इंफॉर्मेशन को हम क्या करते हैं, चेक करते हैं। तो अपने पास हो गया ये इंफॉर्मेशन। डियर स्टूडेंट्स, अगर इन बोथ साइड में थाउजेंड से और थाउजेंड दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दूं तो देखना ये वाली वैल्यू अपने पास क्या मोलैलिटी को बता रही है, क्या mole of solute upon mass of solution, ये ग्राम में केजी में कन्वर्ट करने के लिए कर दिया। तो अपने पास कितना आ गया, P naught minus P S upon P S is equal to I into small m, I into small m, M B upon thousand into M B upon thousand. ये वैल्यू कैलकुलेट कर सकता हूं। ये वैल्यू अपने पास होगी seven sixty minus seven thirty two divided by seven thirty two, okay, seven thirty two. अगर इस वैल्यू को अपन सोल्व करें तो अपने पास ये आई और एम कैलकुलेट करना है। वाटर के लिए वैल्यू होगी 18 और ये वैल्यू आ जाएगी अपने पास 1000। यहां किसकी वैल्यू आ जाएगी, I am की वैल्यू अपने पास आ गई 760 minus 732 multiply by multiply by 1000, divided by 18 into 732, ये I am की वैल्यू आ गई। यहां हम ये वैल्यू अगर पुट कर देते हैं, इस वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो delta TB is equal to KB की वैल्यू दे रखी है 0.52 और ये वैल्यू हम पुट कर देते हैं 760 माइनस 732, 760 माइनस 732 मल्टीप्लाई बाई 1000, देखिए multiply by 1000, multiply by 1000 divided by अपने पास लिखा है 18 मल्टीप्लाई बाई 732, 18 इंटू 732। तो स्टूडेंट सिंपल कैलकुलेशन अगर सोल्व कर लें तो डेल्टा टीबी नियरली आ रहा है अपने पास 1 डिग्री के आसपास, तो 1 डिग्री या 1 केल्विन आ रहा है। तो ये तो हो गया अपने पास एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, और एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट आ गया तो boiling point of solution, boiling point of H two O, boiling point of H two O solution का कितना हो जाएगा अपने पास हो जाएगा 101 डिग्री सेंटीग्रेड। तो देखिएगा 101 डिग्री सेंटीग्रेड कौन सा ऑप्शन है, 101 डिग्री सेंटीग्रेड अपने पास फोर्थ ऑप्शन है। तो कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है अपने पास, फोर्थ ऑप्शन मैच हो रहा है। Okay dear students, next, if molality of the dilute solution is double, the value of the molar depression constant Kf. Dear students, molar depression constant delta TF is equal to Kf into I into molality. जो Kf की वैल्यू होती है वो डिपेंड करती है सॉल्वेंट पे, सॉल्यूशन की सॉल्यूट की अमाउंट पे डिपेंड नहीं करती है, क्योंकि हम जानते हैं Kf is equal to M R, Kf is equal to M R T F square thousand into delta H fusion. तो यहां पे मोलेलिटी पे डिपेंड नहीं करती है, और मोलेलिटी पे डिपेंड नहीं करती है तो ये क्या रह जाएगा, अनचेंज्ड रह जाएगा, ये वैल्यू चेंज नहीं होगी। Next question, the freezing point depression constant KF for benzene is 5.12। Benzene के लिए फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट की वैल्यू होती है वो 5.12 किलो जूल पर मोल है। The freezing point depression for the solution if molality is 0.078 m containing non-electrolyte. Non-electrolyte का मींस I की वैल्यू कितनी होगी, 1 होगी। Solute in benzene 2 round off 2 decimal, 2 decimal के राउंड ऑफ अपने को करना है। तो अपने पास अपने पास डेल्टा फ्रीजिंग पॉइंट से रिलेटेड देखना colligative property, delta T F is equal to K F into I into molality, और delta T F is equal to K F की वैल्यू दे रखी है 5.12, आई की वैल्यू नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो 1, एम की वैल्यू कितनी हो गई 0.078। डियर स्टूडेंट्स, ये सोल्व करते हैं तो delta F nearly equal to 0.40 kelvin अपने पास आ जाएगा। तो फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कितना हो जाएगा 0.40 kelvin. Simple. Next, the following solution were prepared by the dissolving of 10 gram of glucose in 250 ml of water P1, 10 gram of urea in 250 ml of water P2 and 10 gram of sucrose in 250 ml of water P3. The right option for the decreasing order of the osmotic pressure of these solution. Dear students, तीन सॉल्यूशन अपने पास गिवन है और तीनों में ऑस्मोटिक प्रेशर का ऑर्डर अपने को डिसाइड करना है। दो बातें दोनों में कॉमन है, प्रत्येक सॉल्यूशन में 10 ग्राम ग्लूकोज अपने पास लिया है, सेकंड 10 ग्राम ऑफ यूरिया अपने पास लिया है, थर्ड 10 ग्राम ऑफ सुक्रोज अपने पास लिया है। Am I right? Second, सबका 250 ml solution बनाया है, 250 ml solution अपने पास बनाया है। तो बड़े आसान तरीके से इस क्वेश्चन को अपन सॉल्व कर सकते हैं। ऑस्मोटिक प्रेशर होता है pi is equal to ICRT। सारे के सारे नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो आई की वैल्यू सबके लिए कितनी होगी, 1 होगी। Second, pi is equal to I into molarity होता है W A upon M A into V litre में होना चाहिए आर टी। जिसकी कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा रहेगी वही सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। बात करते हैं कंसंट्रेशन के लिए, बात कंसंट्रेशन के लिए करते हैं तो सब फर्स्ट ऑफ ऑल अपने पास ग्लूकोज सॉल्यूशन है। ग्लूकोज सॉल्यूशन में हम बात करते हैं ग्लूकोज, तो molarity is equal to concentration is equal to W A upon M A, और वी किसमें होना चाहिए, लीटर मल्टीप्लाई बाय 1000, लीटर में हो, एम एल में है तो multiply by 1000। M is equal to 10 gram 180 V M L 250 M L, और ये वॉल्यूम एम एल में है तो यहाँ 1000 से मल्टीप्लाई किया, ये एम की कुछ वैल्यू आ जाएगी। सेम एज अपने पास ये वैल्यू यूरिया के लिए, यूरिया के लिए ये वैल्यू आएगी, यूरिया का मोलर मास होता है 60, तो उसकी कंसंट्रेशन मोलरिटी अपने पास हो जाएगी ten upon sixty two fifty M L multiply by thousand. Same as अपने पास हो जाएगा सुक्रोज, तो अपने पास हो जाएगा M is equal to ten divided by three forty two, sucrose का molar mass two fifty multiply by two fifty multiply by thousand. Dear student, सबसे ज्यादा मोलरिटी किसमें मिली है? बाकी सारा कॉमन है, यहां 180 है, यहां 60 है, यहां 342 है। सबसे ज्यादा यूरिया के केस में अपने को मोलरिटी मिली है, उसके बाद अपने पास मिली है ग्लूकोज के केस में, और उसके बाद मोलरिटी मिली है सुक्रोज के केस में। तो यही इसके किसका ऑर्डर होगा? पाई का ऑर्डर होगा। यूरिया वाले को अगले ने क्या नाम दिया है? यूरिया वाले को नाम दिया है अपने पास P2। Urea वाले को अपने पास नाम दिया है P2, urea वाले को P2। तो सबसे ज्यादा कौन सा हो गया? सबसे ज्यादा अपने पास P2 हो गया। ग्लूकोज वाले को नाम दिया है P1 और सुक्रोज वाले को नाम दिया है P3, sucrose वाले को नाम दिया है P3। तो उसके बाद अपने पास क्या हो जाएगा? P1, उसके बाद क्या हो जाएगा? P3। इस तरह से अपन सोल्व करते हैं तो अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट होता है? अपने पास ऑप्शन करेक्ट होता है फोर्थ नंबर। सबसे ज्यादा P2, उसके बाद P1, उसके बाद P3। तो फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Okay dear, next, the boiling point of 0.2 mole per kg solution of X in water is greater than the equal solution of Y in the water. Which one is the following is true? Dear students, अपने पास देखिएगा boiling point of 0.2 mm solution of X, X है जिसका 0.2 मोलैलिटी है, ठीक है, इसका अपने पास बॉइलिंग पॉइंट है equimolar solution of Y, Y है जिसकी भी मोलैलिटी क्या है 0.2 है, इससे क्या हो गया? ग्रेटर हो गया। किसका ग्रेटर हो गया? X का ग्रेटर हो गया बॉइलिंग पॉइंट। और बॉइलिंग पॉइंट में क्या होता है? Elevation in boiling point. Elevation in boiling point का मतलब होता है delta TB is equal to KB into I into molality. I क्या हो गया? Van't Hoff factor. आई की वैल्यू डिसोसिएशन के लिए क्या होती है? Greater than 1।
तो आई की वैल्यू डिसोसिएशन के लिए वन होती है, तो दोनों की मोलेलिटी क्या है? सेम है। के बी क्या रहेगा वाटर के लिए? सेम रहेगा। आई भी क्या हो गया? मोलेलिटी क्या होगी? सेम। तो आई की वैल्यू क्या रही होगी? डिफरेंट रही होगी। और फर्स्ट वाले केसेस में क्या रही होगी? ज्यादा रही होगी। तो क्या हुआ होगा? Dissociation. Y undergoes dissociation, no, it is incorrect. किसका डिसोसिएशन हुआ है? एक्स का डिसोसिएशन हुआ है। X undergoes dissociation in water, सही बात हो सकती है। Molecular mass of X is greater than molecular mass of Y, molality same है तो मोलिकुलर मास के बारे में हम डिस्कस नहीं कर पाएँगे। Molecular mass of X is less than molecular mass of Y, क्योंकि मोलैलिटी क्या अपने को पास इंफॉर्मेशन है, तो कौन सा हो जाएगा अपने पास? ये सेकंड नंबर आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, हेनरी लॉ से क्वेश्चन है अपने पास। KH value of the some gases the same temperature are given is. KH की वैल्यू गिवन है, हेनरी लॉ के अकॉर्डिंग हमें सोलिबिलिटी इन वाटर का ऑर्डर चेक करना है। तो हम कह रहे हैं कि हेनरी लॉ कहता है कि P is equal to KH into solubility in term of molality, KH X, am I right? तो X is equal to हो जाएगा अपने पास P upon KH। KH की वैल्यू जिसके लिए जितनी कम होगी सोलिबिलिटी उतनी क्या रहेगी? ज्यादा रहेगी। तो KH की वैल्यू सबसे कम किसके लिए? HCOH के लिए। तो फर्स्ट सबसे ज्यादा सोलिबिलिटी इसकी रहेगी। सेकंड किसके लिए हो गई? CH4 के लिए, तो सेकंड ये रहेगा। थर्ड किसके लिए? CO2 के लिए। और फोर्थ किसके लिए हो गया? इसके लिए। तो सबसे ज्यादा सोलिबिलिटी HCOH की, कौन से ऑप्शन में? HCOH। Second किसकी होगी? CH4 की, सेकंड CH4 की, थर्ड CO2 की और फोर्थ ऑर्गन की। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? थर्ड वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो गया। Okay dear student, solid state के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉलिड स्टेट की GURUNEETi इसी टॉपिक में इंक्लूड करते हुए हम सोल्व करते हैं। सॉलिड स्टेट बड़ा आसान चैप्टर होता है और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस यहां से पुट किए जाते हैं। क्वेश्चंस आए उनके अकॉर्डिंग देखिए, simplify simple question solid state से पूछे जाते हैं, ठीक है। और बहुत आसान से आप इसे तैयारी करेंगे, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो भी एग्जाम के क्वेश्चंस आपसे मोस्ट प्रोबेबल सही हो जाता है।
If A is the length of side of cube, अपने पास एक क्यूब है, इसकी जो लेंथ है अपने पास वो कितनी हो गई है, ए लेंथ हो गई। ये अपने पास क्यूब है, इसकी लेंथ कितनी हो गई, ए लेंथ हो गई। The distance between the body center atom of one corner atom to the cube will be, distance between the body center atom and one corner atom in the cube will be, एक तो बॉडी सेंटर का एटम हो गया और एक कौन सा एटम हो गया, कॉर्नर का एटम अपने पास हो गया। इनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, ये ए होती है तो ये बॉडी डायगोनल की डिस्टेंस जो अपने पास होती है ये अंडर रूट थ्री ए होती है, और यहां से यहां तक की distance under root three A by two हो जाएगी। तो डियर स्टूडेंट डिस्कस करते हैं, इसके लिए अपने पास हो गया या under root three A by two. Simple question हो गया कि अपने पास under root three A by two ये डिस्टेंस मिल रही है, इससे टोटल अंडर रूट थ्री होगी तो ये कितनी होगी, under root three A by two. आसानी से आप कैलकुलेट करके, सिंपल क्वेश्चन है एकदम सॉलिड स्टेट का। Okay, next, the vacant space in BCC lattice unit cell is be, vacant space पूछा है। बीसीसी के लिए हम लोग क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, <clears throat> बॉडी सेंटर यूनिट सेल होती है, इस बॉडी सेंटर यूनिट सेल के लिए अपने पास ये सेंटर वाले एटम एक दूसरे को क्या कर रहे होते हैं, टच कर रहे होते हैं। बॉडी डायगोनल के एटम एक दूसरे को टच कर रहे होते हैं। तो यहां पे रिलेशन होता है four R equal to under root three A. Packing efficiency इसकी कैलकुलेट करते हैं तो इससे तो अपने को लर्न भी होती है packing efficiency, two into four by three pi R cube upon A cube. तो पैकिंग एफिशिएंसी अपने पास हो जाती है two into four by three pi R cube, और ए की जगह क्या लिख सकते हैं, four R upon under root three, ये ए हो गया, तो four R upon under root three इसका क्या हो जाएगा, ए आ गया, इसका क्यूब। यहां से आप सोल्व करते हैं तो पैकिंग एफिशिएंसी 68% आती है। तो वैकेंट स्पेस कितना हो जाएगा, 32% इसमें अपने पास वैकेंट स्पेस हो जाएगा, 32% वैकेंट स्पेस अपने पास मिल जाएगा। Students next, An element has body center cubic lattice BCC structure. BCC structure का मीनिंग होता है atoms are present at the each corner of cube and also present at the body center of the cube. Edge length 288 p picometer, the atomic radius is atomic radius. Body centre cubic lattice के लिए अपन चेक करते हैं तो बॉडी सेंटर क्यूबिक लेटिस में अपने पास ये बॉडी के सेंटर वाले एटम इस तरह से टच कर रहे होते हैं और इस तरह से टच कर रहे हैं तो बॉडी सेंटर के लिए रिलेशन होता है फोर are बराबर अंडर रूट थ्री। अपने को गिवन क्या है, एज लेंथ गिवन है। एज लेंथ का मतलब होता है अपने पास ए गिवन है। ए अगर अपने पास गिवन है तो चेक करते हैं four R radius of atom हमने को कैलकुलेट करना है। Four R into under root three into two eighty eight, अपने को आर कैलकुलेट करना है तो under root three into two eighty eight divided by four picometre. बिल्कुल सिंपल सा ऑप्शन है और ऑप्शन अपने पास गिवन है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा। Okay, next, a given metal crystallized crystallized out with a cubic structure having edge length 360 picometer. The, there are four metal atom in one unit cell. What is, what is the radius of the one atom? Dear students, cubic structure है। क्यूबिक स्ट्रक्चर में four atom per unit cell present है। सिंपल में कॉर्नर में प्रेजेंट होते हैं तो per unit cell number of atom one होता है। बॉडी सेंटर में कॉर्नर प्लस बॉडी सेंटर तो two atom present in a per unit cell. And face centred unit cell में corner plus each face centre of the cube, total four atom present in the FCC. So that it is the FCC structure. FCC structure का मतलब हुआ एटम्स जो प्रेजेंट होंगे वो अपने पास कॉर्नर पी पर प्रेजेंट होंगे और कॉर्नर के साथ साथ एटम अपने पास जो प्रेजेंट होंगे वो फेस के सेंटर पर भी प्रेजेंट होंगे। ये फेस का सेंटर हो गया, ये आइडिया से फ्रंट फेस हो गया और ये आइडिया से अपने पास क्या हो गया, बैक फेस हो गया। इनके सेंटर पर भी अपने पास प्रेजेंट होंगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो हम ये कह रहे हैं कि अपने पास एटम एज लेंथ अपने पास इतनी गिवन है, तो अपने पास क्या रिलेशन हो गया, ये एटम टच करते हैं तो four R equal to root two A होता है, four R equal to under root two A होता है। फोर अपने पास फोर हो गया, हमें कैलकुलेट क्या करना है, radius of atom for metal, what is the radius of the one metal, R calculate करना है, रूट टू हो गया और ये हो गया थ्री सिक्सटी वन। अगर इसे हम सोल्व करते हैं तो अपने पास, अपने पास are is equal to आ जाता है वन ट्वेंटी सेवन पिकोमीटर और आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड आंसर अपने पास हो जाएगा। Okay, next, the number of carbon atom present per unit cell of the diamond unit cell. Diamond unit cell कैसी होती है सभी जानते हैं, डायमंड क्यूबिक स्ट्रक्चर होती है, क्यूबिक स्ट्रक्चर होती है और एफसीसी स्ट्रक्चर होती है। एफसीसी का मतलब कार्बन एटम है वो कॉर्नर पे प्रेजेंट होंगे और कॉर्नर के साथ साथ फेस के सेंटर पर भी प्रेजेंट होते हैं, और carbon atom also present in the tetrahedral void, tetrahedral void also present in the tetrahedral void, और वो भी क्या होगी, ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट टेट्राहेड्रल वॉइड। तो कार्बन एटम चार तो कितने हो गए, ये हो गए, plus tetra alternate tetrahedral, tetrahedral void होती है वो एटम की नंबर के क्या होती है, इक्वल होती है, बट ऑल्टरनेट में आ गया तो कितने हो जाएँगे, फोर। तो कितने कार्बन एटम प्रेजेंट हो जाएँगे, eight carbon atom present in the per unit cell. So the eight carbon atom present in per unit cell. Okay, A metal has FCC lattice. The edge length of the unit cell is 404 picometer. The density of metal is 2.72 gram per centimeter cube. Molar mass of the metal. Okay dear students, तो हम बात कर रहे हैं डेंसिटी। तो डेंसिटी का अपने पास फॉर्मूला होता है, बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला होता है। फॉर्मूले में अपन वैल्यू पुट करेंगे, अपना आंसर आ जाएगा। Z into molar mass MW upon Na into volume of unit cell. और वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल, अपने पास यूनिट सेल कैसी है, एफसीसी लेटिस है, एफसीसी लेटिस है, क्यूबिक है तो ए क्यूब हो जाएगा। जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एफसीसी है तो फोर हो जाएगी। मोलर मास अपने को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। Na की वैल्यू कितनी हो गई, six point zero two into ten to power twenty three, जिसे नियर अबाउट अपन सिक्स भी पुट कर सकते हैं। और ए की वैल्यू अपने पास ए की वैल्यू अपने पास 404 पिकोमीटर। इस 404 पिकोमीटर को मैं किसमें कन्वर्ट कर सकता हूं, सेंटीमीटर में, तो ये हो जाएगा 404 into ten to power minus ten centimetre. ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर देता हूं बस, तो d is equal to अपने पास 4 हो गया, एम डब्ल्यू कैलकुलेट करना है और अपने पास 6.02 into ten to power twenty three near about ये हो गया 404 into ten to power minus ten इसका क्यूब, और डेंसिटी अपने पास कितनी गिवन है 2.72। तो अपने पास यहाँ से सोल्व करते हैं तो एम डब्ल्यू नियर अबाउट कितना होता है 27। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा। Okay, same type of question, copper crystallize in the FCC unit cell of edge length this centimeter. The density of the copper is 8.92 gram per centimeter. Calculate the atomic mass of the copper. Copper का एटॉमिक मास सेम डेंसिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस है जो क्वेश्चन अभी अभी हमने सोल्व किया है। D is equal to Z into M W upon N A into A cube. ठीक है, डेंसिटी अपने पास कितनी गिवन है, डेंसिटी अपने पास गिवन है 8.92 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, तो 8.92 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। एफसीसी में तो ये वैल्यू कितनी होगी 4। सेम टाइप ऑफ क्वेश्चंस क्या हो गया, रिपीट हो गया। और एमडब्ल्यू कैलकुलेट करना है, एमडब्ल्यू कैलकुलेट करना है और यहाँ से एनए लिख दूँ तो ये एमडब्ल्यू अपॉन एनए ये किसमें आ जाएगा अपने पास, एएमयू में आ जाएगा। और नेक्स्ट अपन लोगों ने लिख दिया ये अपने पास ए कितना हो गया 3.608 into ten to power minus eight centimetre का क्यूब। यहाँ से अगर अपन एमडब्ल्यू को सोल्व करें तो ये एमडब्ल्यू मोलर मास, एक मोल का मास आएगा, एक मोल का मास अपने पास आ जाएगा 63.1 ग्राम। तो एक एटम का मास कितना हो जाएगा, एक एटम का मास हो गया 63.1 यू एम यू, यू हो जाएगा, इसे आप एएमयू भी बोल सकते हैं। The ionic radii of A plus and B minus are 0.98 into 10 to power minus 10 meter and 1.81 into 10 to power minus 10 meter. The coordination number of the each cation and anion A and B. These students, जब केटाइन और एनाइन की रेडियस अपने पास गिवन होती है तो हम क्या कैलकुलेट कर लेते हैं, रेडियस रेशियो कैलकुलेट कर लेते हैं। और रेडियस रेशियो में हमें पता होता है रेंज के अकॉर्डिंग कि रेडियस रेशियो अपने पास ये होगा, तो इसने अपने पास कोऑर्डिनेशन नंबर ये रहा होगा, तो हम कोऑर्डिनेशन नंबर कैलकुलेट कर सकते हैं। हमें यहाँ रेडियस रेशियो कैलकुलेट करना चाहिए।
Radius ratio, radius ratio होता है R plus upon R minus. तो आर प्लस अपने पास कितना हो गया, 0.98 into ten to power minus ten metre. R minus हो गया 1.81 into ten to power minus ten metre. और इसे अपन सोल्व करते हैं तो ये आता है 0.54 और अपने पास 0.54 आता है। ये कौन सी रेडियस के लिए, ऑक्टाहेड्रल के लिए अपने पास आता है। ऑक्टाहेड्रल के लिए अपने पास 0.224 से 225 से 0.414 तक आता है। ये ऑक्टाहेड्रल की अपने पास, ये टेट्राहेड्रल की रेंज होती है। ऑक्टाहेड्रल 0.414 से 0.0.732 तक की रेंज होती है ऑक्टाहेड्रल के लिए। तो ये टेट्राहेड्रल के लिए होता है, ये ऑक्टाहेड्रल के लिए। तो कौन सी वॉइड में गया होगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड में। और ऑक्टाहेड्रल वॉइड में गया तो कोऑर्डिनेशन कितनी रही होगी, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 रही होगी। तो कोऑर्डिनेशन नंबर अपने पास 6 रही होगी और आंसर कितना रहा होगा, फोर्थ अपने पास आंसर रहा होगा। Next, lithium has a BCC structure, its density is 530 kg per meter cube and the atomic mass is 6.94 gram. Calculate the edge length of the unit cell of the lithium metal. Dear students, अपने पास डेंसिटी है वो केजी पर मीटर क्यूब में है। Same type of questions repeat हो रहे हैं। Z into MW molar mass upon Na into A cube. इसका मतलब ये हुआ कि डेंसिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस अपने पास, डेंसिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस अपने पास आते रहते हैं, हर एक दो साल के बाद रिपीट होते रहते हैं। यहाँ लिथियम एटम की डेंसिटी 530 केजी पर मीटर क्यूब में गिवन है, तो हम केजी में लिख देते हैं 530 केजी पर मीटर क्यूब। जेड की वैल्यू बीसीसी में क्रिस्टलाइज्ड हो रहा है तो जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2। एमडब्ल्यू कितना हो गया, MW 6.94 to ten to power minus three, क्योंकि ये मोलर मास ग्राम में है, मैंने इसको केजी में कन्वर्ट कर लिया। Na की वैल्यू होगी 6.02 into ten to power twenty three और ए क्यूब हमें कैलकुलेट करना है। यहां से इसे सोल्व करते हैं तो ए की वैल्यू नियर अबाउट अपने पास आ जाती है 352 पिकोमीटर के आसपास अपने पास वैल्यू आ जाती है। सिंपली सॉल्यूशन है, ये 352 पिकोमीटर के आसपास वैल्यू आ जाएगी।
Next, the correct statement regarding to the defect in crystalline solid. Crystalline solid में अपने को डिफेक्ट से रिलेटेड बातचीत करनी है, तो डिफेक्ट से रिलेटेड बातचीत करते हैं। तो डिफेक्ट से रिलेटेड आसान सी बात होती है, Frenkel defect decrease the density of the crystalline solids. Dear students, हम जानते हैं फ्रेंकल डिफेक्ट में क्या होता है, जो अपने पास केटाइन और एनाइन होता है उसमें से जनरली केटाइन इंटरस्टेशियल स्पेस में अवेलेबल हो जाता है, इंटरस्टेशियल स्पेस में आ जाता है, कोई भी आयन बाहर नहीं जाता है, तो डेंसिटी क्या रहती है, अनचेंज्ड रहती है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। Frenkel defect is the delocalization defect. Frenkel defect में जो अपने पास केटाइन जनरली जो होता है वो अपनी साइट को छोड़कर इंटरस्टेशियल स्पेस में आ जाता है, डीलोकलाइज्ड हो जाता है, अपनी लोकेशन को क्या कर लेता है, चेंज कर लेता है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है। Frenkel defect is found in the halides of alkaline metals. No, halides में तो कौन सा इफेक्ट ऑफ हैलाइड्स, जो एल्कली मेटल्स के हैलाइड्स है उनमें शॉटकी डिफेक्ट ऑब्जर्व होता है। या ये हैलाइड्स कौन से हैलाइड्स में होता है, ट्रांजिशन मेटल के हैलाइड्स यानी डी ब्लॉक हैलाइड्स में फ्रेंकल डिफेक्ट ऑब्जर्व होता है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। शॉटकी डिफेक्ट है तो no effect on the density. Schottky effect में केटाइन और एनाइन जो होते हैं वो क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं, तो डेंसिटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो कौन सा आंसर है regarding to the correct statement? Second statement is the correct statement. Which is the incorrect statement? Dear students, हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। Density decreases in cases of crystalline crystal with Schottky defect. बिल्कुल सही बात है, शॉटकी डिफेक्ट में केटाइन और एनाइन सॉलिड से बाहर जाते हैं तो डेंसिटी, मास कम होता है तो डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। NaCl is insulator, solid NaCl होता है वो इंसुलेटर होता है क्योंकि आयंस मूव करने के लिए फ्री नहीं होते, but NaCl in molten and aqueous state it is the conductor. तो यहां तो सही है। सिलिकॉन इज ए सेमीकंडक्टर, बिल्कुल silicon is a semiconductor. Silver is conductor, silver में क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो कंडक्टर होता है। Quartz is the piezo electric crystal, quartz क्या शो करता है, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करता है, तो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल होता है। तो ये स्टेटमेंट भी कैसा लगा, सही स्टेटमेंट है। Frenkel defect is favour in Those ionic compound in which the size of cation and anions are almost equal. No, Frenkel defect में तो जो केटाइन जनरली होता है वो इंटरस्टेशियल स्पेस में जाता है, और इंटरस्टेशियल स्पेस में जगह कब ज्यादा बनेगी? जब केटाइन और एनाइन की साइज में डिफरेंस रहेगा। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। और Fe 0.98 हो is the non stoichiometric metals, non stoichiometry हो गया। क्या मेटल डेफिशिएंसी है क्या? नो, मेटल डेफिशिएंसी नहीं है, मेटल डेफिशिएंसी नहीं है। क्या हो गया? नॉन मेटल्स यानी एनाइन डेफिशिएंसी में हो गई। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया? इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया, अपने पास इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। तो कौन सा स्टेटमेंट अपने पास इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो मिल रहा है अपने को? ये सही हो गया, ये सही हो गया, ये सही हो गया, तो ये क्या हो गया? इनकरेक्ट स्टेटमेंट अपने पास हो गया। तो अपने पास ये थर्ड स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया। ओके, जो लास्ट ईयर NEET के पैटर्न थे उसमें एआर टाइप के क्वेश्चंस खूब सारे आए थे। पहले भी देखो 2021 में, 2021 में अपने पास एआर टाइप का क्वेश्चंस आया हुआ है। देखना, in the particular point defect an ionic solid is electrically neutral. कैसा भी पॉइंट डिफेक्ट हो, आयोनिक सॉलिड ऑलवेज क्या रहता है? न्यूट्रल रहता है। Even in few of the cation are missing from their unit cell, चाहे केटाइन मिसिंग कर जाए। In ionic solid Frenkel defect arises due to the delocalization of cation from the lattice site to interstitial site, maintain overall electrically neutral. अगर ये डिलोकलाइजेशन हुआ है तो इलेक्ट्रिकली क्या रहेगा? न्यूट्रल रहेगा। तो क्या हो गया? करेक्ट भी हो गया और एक्सप्लेनेशन भी दे रहा है एक का, तो ये अपने पास स्टेटमेंट क्या हो गया? सही हो गया। List one to match, match type questions भी पिछले साल खूब सारे आए थे, रीनेट 2022 में आया हुआ है। फ्रेंकल डिफेक्ट, फ्रेंकल डिफेक्ट और शॉटकी डिफेक्ट आयोनिक सॉलिड्स में मिलते हैं, ठीक है। तो फ्रेंकल डिफेक्ट में क्या हो गया? डेंसिटी क्या अनचेंज रहती है। Ionic solid density of the solid remain constant, तो डेंसिटी क्या रहती है? कांस्टेंट रहती है। शॉटकी डिफेक्ट में अपने पास क्या होता है? आयोनिक सॉलिड में, और डेंसिटी क्या हो जाती है? डिक्रीज। तो ए से अपने पास क्या हो रहा है? ए से अपने पास फोर्थ वाला मैच कर रहा है। बी से अपने पास कौन सा मैच कर रहा है? बी से अपने पास मैच कर रहा है डिक्रीजेस, थर्ड वाला अपने पास मैच कर रहा है, तो थर्ड वाला अपने पास मैच कर रहा है बी से। अगर वैकेंसी डिफेक्ट की बात करते हैं तो वैकेंसी किसमें क्रिएट होती है? वैकेंसी नॉन आयोनिक सॉलिड्स होते हैं और नॉन आयोनिक सॉलिड्स में अपने पास, नॉन आयोनिक सॉलिड में अपने पास किसमें होती है, and density of solid decreases, क्योंकि वैकेंसी नॉन आयोनिक सॉलिड्स में ये एटम्स होते हैं वो क्रिस्टल से क्या चले जाते हैं, बाहर चले जाते हैं। तो सी का अपने पास हो गया फर्स्ट वाला। Vacancy defect also a Frenkel type of defect, interstitial space, lattice point से कहां जाएगा, इंटरस्टेशियल स्पेस में, तो अपने पास डी का क्या हो जाएगा, डी का हो जाएगा सेकंड। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, सेकंड ऑप्शन अपने पास मैच कर रहा है। What fraction of the Fe exist as a Fe plus 3 in Fe 0.930? Consider Fe 0.930 to made up to Fe plus 2 and Fe plus 3. देखिए Fe 0.960 हो गया, इसमें अपने पास Fe हुआ क्या होगा, हुआ ये होगा कि ये Fe हो रहा होगा, इसमें से कुछ Fe क्रिस्टल से बाहर चले गए और इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रखने के लिए, इलेक्ट्रिकली, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रखने के लिए, जैसे मान लो ये बाहर चला गया केटाइन, तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रखने के लिए इसने अपने ऑक्सीडेशन स्टेट में इंक्रीमेंट किया होगा, तो Fe प्लस टू भी एग्जिस्ट हो गया और Fe प्लस थ्री भी एग्जिस्ट हो गया। तो यहां पे कुछ तो Fe प्लस टू रहे होंगे, कुछ क्या रहे होंगे Fe प्लस थ्री रहे होंगे, और कुछ क्या रहे होंगे O माइनस टू। जो अपने पास सॉलिड है वो इलेक्ट्रिकली क्या रहेगा, न्यूट्रल रहेगा। जब इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहेगा तो अपने पास हो जाएगा जीरो पॉइंट, ये x मान लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा 0.96 माइनस एक्स, और ये कितना हो जाएगा अपने पास 1 हो जाएगा। चार्ज बैलेंस करते हैं तो 2 into x plus zero point nine six minus x equal to क्या हो जाएगा, चार्ज कितना होगा 2, तो मल्टीप्लाई बाई 2 करेंगे तो इक्वल टू 2 आ जाएगा। यहां से अपन x की मतलब Fe प्लस टू की परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं, तो Fe प्लस टू अपने पास फ्रैक्शन कैलकुलेट करते हैं, तो Fe प्लस टू अपने पास 0.08 होगा और ये अपने पास क्या होगा 0.96, तो कितना हो जाएगा वन बाई ट्वेल्व अपने पास आ जाएगा। Okay dear students, next, okay thank you all of you. आप इसके अकॉर्डिंग, इस पैटर्न के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करें, फिर से क्वेश्चन सोल्व करें। Okay, all the best for NEET exam.